कि अम्राoded है कृण की एकंट है को ऑख्ध कुछन हरे कृष्णा स्बी दों सौगत है इस इंप्डिलान सास्त्र विद्कृष्ण गोर्दास में तो आज पवित्र योगीनी एकादसी है तो आज हम सभी पवित्र योगीनी एकादसी के महत्तों को श्रवन करने वाले हैं तो जिसके बार में ब्रह्मा वाईवर्त पुरान में विस्तारियत रुप से वर्ण है तो हम लोग आज ब्रह्मा वहीवर्त पुरान से जानेंगे आज के पवित्र योगीनी एकादसी के महत्तों के बार में तो हम प्रवेश करेंगे मंगलाचरण के द्वारा ओम ज्ञानत मेरा अंधस्य ज्ञानांजन सला कया चक्षुरुनमिलितंजेन तस्मै श्री गुरुवे नमा श्रीचाइतन्यमन अवरिष्टं स्तापितं येन भूतले स्यम्रूपक दामयं ददातिश्य पदांतिकं वन्देहं स्रेगुरो स्रीजूत पदकमलं स्रेगुरुन वैश्नवांश्य श्रोपम्साग्रजातं सहगनरगुनाथानितं तमसजीवं स्वाधैत स्वावधूतं परियनसहितं श्रीष्ण चैतन्यदेवं श्रीशी राधा कृष्ण पाधान सहगन ललिता सिविशाखान निताम्स्च ए कृष्ण करुणा सिंधो दीन बंधु जगत्पते गोपेशु गोपिका कांत्य राधा कांत्य नमोस्तुते तत्तकांचन गोरांगी राधे व्रिंदा वनेश्वरी व्रिशवानो सुते देवी प्रणमा मिहरी प्रिये जैस्री आन्चलनिवा साय नित्ताय परमात्वने वलवद्र सुवद्राव्यं स्रिजगन्नाः जैस्री आनंद मयलिला विग्रहाय हेमांग दिव्यच्वी सुंदराय तस्मै श्री महा प्रेमरस प्रदाय श्री चैतन्न चंदराय नमो नमस्ते श्रिनित्तानंद नमस्तोब्यं प्रेमानंद प्रदाइने कलो कलमशनासाया श्रिजान्नवा पते नमा जैशिप्रंचतत्वातत्वं कृष्ण भक्त रूप सरूपकं भक्तावतार भक्ताख्यं नमामी भक्त सक्तिकं जै स्रीकृष्ण चैटन्या प्रभुनेत्या नंद स्रियद्वई Pokemon भस्तोफष्वार ड्लिका भक्त ब्रेण्द नेले खृष्ण कृष्ण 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 ररेल नम्हरे रही रामहरे रममो रोम olsun रम रहे हरे气्ट्रशन तोम नमो भगवते वासुदेवायो श्री वासुदेव भगवान श्री मदुसूदन भगवान के चरण में प्रेंडत निवदन करके आज हम सुरू करने वाले हैं श्री ब्रह्मा वैवर्त पुरान से योगिनी एकादसी के महत्तों को तो हम जानेंगे कि कैसे आज के पवित्र योगिनी एकादसी का प्राकटे हुआ और इसके पीछे जो रहस्य है जिसको पुरान में वर्नन किया गया है उसको हम इस तारी दुरुप से जानेंगे तो चलिए प्रविस करते हैं इस कथा में जानते हैं योगीनी एकादसी का महत्तु तो एक समय ऐसा था जहां पर भगवान शी कृष्ण और उनके साथ युदिष्टिर महाराज दोनों वैटे थे दोनों में संबाद चल रहा था तो इतने में युदिष्टिर महाराज भगव स्वान शी कृष्ण से प्रश्ण पूझे के हैं प्रभू आपने हमको इसके पहले पवित्र नेरजला एकादसी के महत्तों को वर्णन किया था तो आज अभी उसके बाद जो परवर्ती शृष्ट एकादसी आता है कृपा पूर्वक उस एकादसी के बार में हमको बताई है जो की आशार महीने में आता है और वो एकादसी स्रिष्ट हैं तो क्यूं है उसके बीचे रहस्य क्या है कृपा पूर्वक आभ हमको व्यक्त करें तो इसको स्रवन करने के बाद भगवान श्री कृष्ण के इस तुतिया खुद जब युदिष्टिर महाराज से भगवान सुने भगवान को युदिष्टिर महाराज बताएं कि हे मदुसूदन हे केशी हंता आप कृपा पूर्वक इस दिव्य आशार महीने में जो एकादसी आता है उसके महत्तों को वर्णा कीजिए तब भगवान श्री कृष्ण बोले कि हेस रिष्टर युदिष्टिर तुमारे रिदय में जो प्रश्ण आया है इसको तुमारे माध्धम से सभी जीवे स्रवन करके उनका कल्यान साधन होगा और जो भी वेक्ति इस कथा को स्रवन करके आज के दिन इस पवित्र योगी न प्राप्त करेगा और मेरे धाम को आएगा तो भगवान श्री कृष्ण ऐसे कथा को व्यक्त करके युदिष्टिर महाराज को बोलें कि युदिष्टिर अभी हम तुमको उसर्वोतम स्रिष्ट बाकी सभी एकादसी का जो फल मिलता है उससे वी सरवाधिक फल को प्राप्त करने के लिए जो एकादसी का प्राकट्य हुआ है वह इकादसी है यियृगिनि एकादसी अध्यान पुरवक्ष्ण रवन करो हमसे एकादसी के महत्तों को है और उसके बाद भगवान कृकृक्रिस्ष्ण हिदिष्टिर महाराज गो siis इस योगीनी एकादसी के बारे में जिसको हम लोग जान पाते हैं ब्रह्मा वैवर्तु पुरान के वर्णनस है तो वहाँ पे भगवान शी कृष्णा बोल रहे हैं कि शीव जी के बहुत बड़े भक्तत हैं कुवेर जी कुवेर का नाम हम लोग बहुत सभी ज्यादातर सुनें हैं पहले और अभी तो बहुत प्रसिद्य है कुवेर तो कुवेर कौन है हम लोग जानते हैं कि बहुत बरेशिव भक्त है और धना खुवेर यंत्र ये तो अभी बहुत ही कुवेर का पूजा अरचन इसब उतना लोग के अंदर प्रसिद्ध नहीं तो समाज में लोग नहीं जानते थे लेकिन अभी ऐसा हो गया इस धन संपत्ति के चकर में इसको प्राफ्ट करने के लिए कोई अब चुवेर का पूजा करते हैं अग्शल कुवेर कौन है है ट्रेजर जोटेजडि को देखता है डेमी गौड्स का तो देव लोग का कोशा दख्स जिसको वोलते हैं तो वह कुभेर जी के दो पुत्र थे नलकुभेर और मनि ग्रिव जिनके लिला कौम्ड़क श्रीमात भागवतम में दाम बंदन लिला में स्रवन कर पाते हैं तो जहां पर कुबेर जी रहते थे अलका पूरी में बहुती प्रशिद्धस्तान तो उस अलका पूरी में भगवान शिव के बहुती निश्टा सर्धा पूर्वक प्रति दिन सेवा पूजा करते थे क्योंकि उस सिव भगते थे तो सिव के लिए हर समय व्याकूल रहते थे सर्वत्तम स्रिश्ट पद्धती से भगवान शिव का पूजा अर्चन करते थे सभी ब्राह्मनों को बुलाते थे महामिट तुञ्जाय का पाठ करते थे और शिव के संतुष्टी है तू सभी प्रकार क विश्व को भगवान शिव को प्रदान करके प्रसन्य करने का प्रयास करते थे तो इतना उनका प्रेम था भगवान शिव के प्रति भगवान शिव का नाम उच्छा रन करना उनके ध्यान में मगना होना उनके लिए ब्रत तपस्यादी करना तो ऐसी प्रति दिन उनका निय जाते थे और सिर्किस्तुतिया पूजा अर्चनादी करते थे तो इस कार्य में उनको से योगता करने के लिए बहुत सारे नौकर चाकर रखे थे जो कि पूजा का सब करके जितने सरंजामादी लगते हैं तो सब उनको प्रदान करें तो इसलिए वह क्या करते थे कि जो उनके पास इस अलगा पूरी में बहुत बड़े बड़े उद्यान थे गार्डेंस तो गार्डेंस में सुंदर सुंदर पुष्प होते थे तो उस पुष्प को उठा के लेकर आने के लिए भी ओं एक जंद सेवक को रखे थे सेवक का नाम था हेमा माल तो हेमा माली क्या करता था कि प्रति दिन जाके ओ सुंदर सुंदर पुष्प सब लेके आके कुवेर जी को प्रदान करते थे और कुवेर जी बैड़ के भगवान शिव के पूजा में भगवान शिव को अर्पन करते थे तो रोजाना प्रति दिन का उसका सेवा था हेमा मा इस कार्य में कभी भी कोई भी गलती नहीं करता था रोजाना नियम अनुसार समय में जाके इस कार्य को संपादीत करता था और कुवेर जी भी प्रशन्नत हैं क्योंकि उनको पूजा से मतलब है और पूजा का सब सानगरी समय के अंदर चले आए इसके लिए बहुती तत्पर रहते थे सचेतन रहते थे कि पूजा में कहीं पर विग्णन आहो तो जहां पर एक दिन एए हेमा माली हम पहुती जादा अपने विवाहित स्ट्री के प्ति आ सकतो हो गया अचानक से एक दिन अब कि उसका स्ट्री बहुती सुंद्री थे उनके आख बहुत सुन्दर सुन्दर थे बहुत बड़े लंबे और उनका सरीर बहुत ही आकर्षनिय था तो अचानक एक परिस्तिती ऐसा हुआ कि सुभे को हिवा माली सरोबर के तट में जाके सुन्दर सुन्दर पुष्प को उठा के लेके भगवान शिव के पूजा के हितु कुवेर जी को प्रदान करने जा रहे हैं तो इतने में ही बीच रस्ते में क्या हुआ अचानक उसके चिंता में उसके स्त्री के रूप को उसने दर्शन किया दिखा कि उसके स्त्री कामाईत होके उसको बुला रही है अब हेवा माली तच्शनाद अपने स्त्री के चिंतन करके बहुत ही ब्याकुल हो गया और स्त्री के साथ सहवास करने के लिए तुरंत दौड और बूल है कि उसका क्या सेवा है कि उसको पुष्प को चैन करके को देना है कुब्र जी को जब पूष्प मिलेगा तभी जा को पूजा कर पाएंगे और जिस काम के लिए उसको रखा गया है लेकिन व इस लिए और बूल के चला गया कहां सिरें अपने स्त्री के पास और उसके साथ संभूब करने तो कुवेर जी उस दिन नहा के सुद्ध पपित्रहों के तिलक धारनादी करके पूजा के लिए बैठे शिव जी के अब पूजा सामगरी में देख रहे हैं पुश्प नहीं है तब वो बाकी सेवकों से पूझे क्या हुआ तो हिमा माली कहां है उसने अभी तक फूल नहीं लाया हमको पूजा सुरू करना है तब इसको सुनके कुछ सेवक बोलें कि आज त तब कुवेर जी बोले है कि जाओ जाके ढूल के लाओ के ओ कहां पे है क्या कारणे किसली ओ नहीं आया है और सर्वपरी मेरा पूजा अभी इसमें विगन हो रहा है कि हम भगवान शिव का पूजा नहीं कर पा रहे हैं तो पूश्प भी चाहिए तो पूश्प लाने गया स क्रोधित हो गया क्यूंकि उनके पूजा में विगन हो रहा था और नहीं वह भगवान शिव का पूजा कर पा रहे थे तो तब क्या हुआ कि इधर हिमा माली वह अपने स्त्री के साथ संभोग कर रहा था और इस विशे को कुछ सिवगण कुवेर के जान पाए और कुवेर जी को जाके इस विशे में बताएं कि वह भगवान शिव के पूजा के लिए उस पर उठाया लेगे उठाते ओ आपके इस राजप्राशाद के अंदर प्रविश्च करने के पहले ही बीच रस्ते से घूम के अपने स्त्री के पास चला गया और स्त्री के साथ संभोग करने लगा आसकता हो गया उसके प्रतिक तो इसको सुनके तच्चनात कुवेर जी बहुत क्रोधित होगे और कुवेर जी बोले तुम निक्रिष्ट हेमा माली तो तुमको हम सेवा दिये भगवान शिव के सेवा के लिए कि प्रति दिन तुम उनके लिए पुश्पचाहन करके ल तुमको सास्ती भोग करना चाहिए तो तब कुवेर जी अपने कुछ सेवागों को भेजे और बोले कि अभी तुरंत उस पाशंडी दुराचारी हिमा माली को पकर के लाओ कि उसने भगवान शिव के पूजा हे तू जो पुश्प लाने के लिए हम उसको उपदेश देते हैं वो सभी पुश्प को लेके वो अपने घर में चला गया और जाके ऐसे दुस कर्म को कर रहा है तो उसको हम कटोर से कटोर सरजा देंगे और उस खुबेर जी बहुत ही जादा क्रोधी हो गये था पहला कारण गुवेर जी के रोगेद होने का भगवान शिव के पूजा में विगन हुआ था दूसरा कारण है क्रोधी थोने का कि उसने सिर्व बढ़वान शिव के चरण में अपराधी तो नहीं किया कि उजा के सबसे तो इसके कारण है तू ऊक्वेर जी इतने क्रोधित हो गया कि उनके दोनों आग से आग निकलने लगा दोनों आग लाल हो गए गुश्य से वह अपने वह लेग और इतना क्रोधित थे कि उमारी डाले हेमा माली को तो जब हिमा माली को पकड़ के लाया गया कुबेर जी के अलकापूरी में, तब कुबेर जी तत्चनात हिमा माली को देखके बॉले के तुम्हारे जैसे ऐसे निक्रिष्ट विक्ति को इस अलगा पूरी में भगवान शिव के सिवा में लगाना मेरे लिए सबसे बड़ा पराद हुआ है तो तुम कोई भी अंस्य से भगवान के सिवा में निजुक्त होने के योग नहीं हो तो यह मेरा मंद बुद्धी था कहीं ना कहीं हम गलती कर बैठें तो तुम को अभी इसी शर्ण हम अभिशाव देते हैं अब कुवेर जी के हाथ में बहुत जाद हो सकती था क्योंकि वो सिव भगत थे तो कुवेर जी ने अभिशाव दिया किसको हिमा माली को तो हमा माली को अभिशाव दियें के अभी तुम्हारे पूरे संपून सरीर में कुष्ट रोग हो जाएगा पूरे सरीर में कुछ तरोग हो जाएगा और तुम बहुती घ्रिन डिखने में लगोगे जिस सारीरिक गुन के लिए तुम अपने इस्तरी को आसकता कर रहे थे और जिस सरीर के परती तुम अपने इस्तरी के पीछ धावित हो रहे थे आज वो सरीरी एकदम खराब हो जाएगा ऐसा गलित हो जाएगा और दुर्गंद चोरेगा इससे और पच जाएगा कि जिसको देखे तुमको धारन नहीं करेगे और तुमको छोर देगी और तुम भटकते रहोगे कोई तुम्हारा नहीं रहेगा कोई तुमको सहयोगता नहीं करेगा और कोई भी क पाओगे भी तो भी तुम कुछ नहीं कर पाओगे तो तुम्हारा सर्व प्रकार के दर पर चूर नहीं हो जाएगा तो बोलके ऐसे अभिशाप को प्रदान किये तो इस अभिशाप को प्राप्त करने के मात रही तच्छनाग हेवा माली के सरीर में कुष्ट रोग हो गया उसका सारा सरीर बहुत अंगो सब गलने लगे उससे दुरगंद आने लगा और कुष्ट रोग के प्रभाव से उत्थतर करके काप्र लगा उसके अंदर ये अंदर जल रहा था उसको कष्ट हो रहा था और उससे दुरगंद आ रहा था और फिर रस निकल रहा था तो हाद जोर के कुवेर जी के चरण में गिर पड़ा और उनसे प्रात्ना किया कि हमको माव कर दीजे हमने जो अपराद किया है वह बिन जाने कर कर बैटे हैं कोई जान प्रियाग करके वहां से चले गए थे और दूसरे वार और सकल भी नहीं देखना चाहरे थे हमा माली का तो तब हमाली उसकुष्ट रोगों को धारन करके उस अवस्ता में पीरित होके तच्छना अविशाव ग्रस्त होने के कारण अलकापूरी से अधह लोगों के पास चले वहां पर पहुंचके हेमा माली कि बहुत रो रहा था और भगवाण से प्राथना कर रहा था यह प्रभु हमने क्या अपराद कर दिया कृपापूर्भक वचाएं और इस आपराद से मुक्त कीजे और इस कटिन कश्ट पीरा से हमको रक्षा प्रदान कीजू तो वहां से रोजाना प्रात्ना करने लगा तो ऐसे उसके प्रात्ना को सुनके भगवान शिव जी एक दिन उसको आसिरवाद प्रदान की और भगवान श्रीव के आसिरवाद से उसको एक दिव्य कृपा मिला क्यों जहां पे रस्ते में जंगल से नदी से विविन्न प्रकार के पहार परवत से गुजर रहा था क्योंकि उसका कोई आसरे नहीं था ऐसे और भटक रहा था सभी जगहों में ऐसे भटकते भटकते जाते जाते रस्ते में उसने देखा कि एक बहुत बड़ा परवत है और परवत के वहां पे एक गूफा है और वहां पास में ही एक आसरम बना हुआ था अब उस आस्रम को देखके वो सोचने लगा कि कोई ना कोई तो रहेगा उनसे जाके हम कुछ ना कुछ आस्रे विक्षा करेंगे तो आगे बढ़ने लगा अब भगवान शिव का कही न कहीं इसके उपर कृपा तो हो गया था तो इस कृपा के कारण भगवान शिव अपने अनक्तम सृष्ट भग्त को वहाँ पर भेज दिये जोकी वहाँ पर उपस्तित थे कौन मारकंडिय रिशी अब रिशी मारकंडिय का आस्रम ठाव आपर जोकी बहुती प्रभावसाली तेजुस सी एक जन रिशी थें तो वहां पर उपस्तित थे और भागवान श्रीप का पूजा अर्चन कर रहे थे तो इतने में वहां पर हिमा माली जाके प्रभेश किया और दूर से दंडबत प्रणाम करने लगा अब मार्गेंडिया मुनी देखिए कि कौन है मेरे सामने आकर प्रणाम कर रहा है ऐसा विक् दंडबत प्रणाम करके हेमा माली बोले के मुनिवर हमको अभिशाप मिला है जिस अभिशाप के कारण हमारे सरीर का जितना भी सोंदर्य रुप था सब चला गया और हमने बहुत बड़ा अपराद कर बैठे हम कुवेर जी के चरण में भवान शिव के चरण में तब मार्ग क्या है इस विशय को विक्त करो तब हेमा माली बता है कि हेम उनिवर एक दिन कुवेर जी हमको भगवान शिव के पूजा के लिए सरोवर के तट में पुष्प चैन करके लेके आने के लिए बताये थे तो इस सेवा में हम निजुक्त थे और बहुत समय से ही हम इस सेवा को क चिंता में आया और उसको ये बारे में चिंता करते हम तुरंती उसके पास पहुँच गये तो जहां पर हमको पुष्प लेके कुवेर जी के अलकापुरी में जाना था पूजा के लिए भगवान शिव का हम वहाना जाके हम सीधे अपने स्त्री के पास चले गए और स्त्री ढ़ दोरा हो रहा है और हम भटक रहें डिला को अश्रह नहीं है हम भूके हैं हमको पानी तक नहीं मिला हम बिना पानी इंजा कुछ घा हम पूनुपरवास में स्थानों में अश् wilay तो कपाूपूर वगे मुनिवर आप हमको आसिर्वाद प्रदान कीजे और जिससे हमारा एजंत्रना और इस अभिशाप से हम मुक्त हो पाएं ऐसा कोई रस्ता दिखाई है तब इसको सुनके मार्केंडे रिसी बहुत संतुष्ट है तब वो बताएं कि देखो तुमने हमको सब कुछ सच बताया कोई भी विश्व को छुपाया नहीं तो इससे हम तुम पहाओ देते हैं तुम इसको करो क्या कि तुम अभी इस आशार महीन में पवित्र योगीनी एकादसी आ रहा है तो तुम उस पवित्र योगीनी एकादसी के व्रत को पालन करो और इसको पालन करने मात रही तुम अपने पुनर सोंदर्य को प्राप्त करोगे योगन को प्र से ले जाएंगे और तुम्हारा जो रिदय के अंदर बहुत वेदना है तुम ने अपराद किया तो उस अपराद का जो गलानी है तुमको अनियत रूप से अंदर ही अंदर खाये जा रहा है तो कष्ट पीरा भी चले जाएगा और तुम जो भूके हो प्यासे हो तो तुम्हारा भूक प्यास दोनों ही मिट जाएगा तो इसको सुनने के बाद मारकेंडियमुनी को दंडबत परणाम कर गें हिमामाली वहां से लौट आया और लौट गें एक स्थान में अधिवास कर गें वहां पे इस योगीनी एकादसी को पूर्ण निर्जला व्रत के सहित निष्टा के साथ पालन किया और मारकेंडियमुनी उनको बताए थे हैं कि जनारधन भगवान का चिंता करना अर्थाट परम्रम भगवान शिक्रिष्न का जो कि सभी जीवों के धन हैं उनका प्रान है तो उनका नामस्तूती Πाठ करना उनका चिंतन करना और उनका पूजन करना तो इस कार्य को पून प्राप्त किया और उसका जो जीवन में परम्सुक था जो सिवा में पहले नहीं तो हुआ था तो ऐसे उसको स्रेष्ट फिर से संपत अपने जीवन में मिला और फिर अपने स्त्री के पास लौड गया स्त्री उसको पैचान पाई और फिर से अपना ली और एक साथ दोनों रहने लगें और घर के सभी सदस्यों के साथ हां बहुती संतुष्टी के साथ भागवाद भक्ती में निजुक्त होके अपने ग्रियस्त धर्म को पालन करने लगा तो इ सभी प्रकार की कृत पापों से मुक्ति मिला और सरवों परी भागवाद शीव के भक्त खुवेर जी के चरन में जो अपराद किया था उससे क्यों मुक्त हुआ और जहां पर उसके दौरा जगत के सभी विक्ति वर्ग जान पाये कि यह योगीनी एकादसी कितना सरिष्ट है तो भगवान स्थिक्रिष्ण इस कहानी को युदिश्टिर महाराज को व्यक्ति किये और अंटिम में बताएं कि जो भी व्यक्ति इस पवित्र योगीनी एकादसी को करता है तो परवत सद्रिश्य उसके रासी-रासी कृत पाप और सर्वपरी उसको कृष्ण प्रेम प्राप्त होता है वो भगवत धाम को प्राप्त करता है और कोई भी अगर उसने वश्णव के चरण में अपराद किया हो भगवान के सुद्ध भक्तों के चरण में अपराद किया हो तो उस अपराद से वो मुक्त हो सकता है और इस एकादसी को करने से वेक्ती को 88,000 ब्रामभनास को खिलाने का जो सुकृति मिलता है तो उस सुकृति को वेक्ती सिर्फ और सिर्फ इस योगिनी एकादसी को करने से ही प्राप्त करता है तो अगर आप चाहते हैं कि बहुत ब्राम्वन को खिलाएं उनको संतुष्ट करें लेकिन आपका समता नहीं है आप अपने तरफ सुतना करने ही पार रहें लेकिन आज के दिन सिर्फ और सिर्फ इस पवित्र योगी नियकादसी को पालन करने मात रही आप 88,000 ब्राम्वन उस स्टया हैं तो हम सभी को आज इक दिन सद्धा के साथ भग्वार केसर्फ शिक्रश्ण का चिंतन करते हैं इस को रही सिर्फब योगी नियकादसी interacti को श्रमन किये तो इसके बाद आप सभी निष्टा के साथ इस एकादसी के ब्रत को पालन कीजिए और सिर्फ इस एकादसी को नहीं ऐसे जितने icon goal रव्रत आते हैं सभी को 30 सरद्धा के साथ व्रत को जिवन में धारण करने का प्रयास करें कि इससे हमारा सिर्व आध्धक जीवन ही नहीं जागतिक जीवन में भी हम बहुत जादा उस्तत तंद्रुस्त पर हैं युआ में हमको सुस्त रहना हैं बिना ज्यादा मेडिसिन लिए बिना डॉक्टर के पास गए तो इसका सुरहा अगर आप जानना चाहते हैं वह एक मात्र एकादसी ही है अगर आप एकादसी ब्रत आदी को पालन करेंगे आपका सरी सुस्त रहेगा आप निरोग रहोगे और आप शार्प होगा बहुत सारे मेनिफिट्स हैं सिर्व कीजिए फिर देखिए इसका फल क्या होता है आध्धातिक दृष्टी से तो आपको उच्छे गती मिलेगा ही मिलेगा और जागतिक बहुत सारे सुरेष्ट सुफल को आप राप्त कर सकते हैं जो भी आपका काम रुका आज के इस पवित्र योगिनी एकादसी के महत्तों को ध्यान पूर्वक सरद्धा के साथ सुनने के लिए और ऐसे ही मेरे साथ जुरे रहें और भी हम आप सभी को लीला महत्तों प्रकास करते रहेंगे हर एक एकादसी में जैसे हम एकादसी के महत्तों को बताते हैं वैसे ही प्रयाज करेंगे जितने मी भगवान के लीला है माधुरिया है श्रीमाद भागवतम में भागवत गीदा में चैतने चरिताम्रिता आदी पवित्र गरंथों में तो सभी के बारे में हम व्यक्त करते रहेंगे आज जैसे की योगीनी एकादसी के महत्तों को हम ब्रह्मा रखेंगे हर एक एकादसी में आप सभी को प्रकृत एकादसी के महत्तों को वरिनन करने का सभी को बहुत धन्यवाद मेरे साथ जूरे रहने के लिए हरे कृष्णा